अक्ट्रस प्रियंका चोपरा और निक जोनस कुछ सबसे चर्चित इंटरनाशनल कपल्स में से एक हैं भले ही प्रियंका के फिल्म दसकाई इस पिंक बॉलिवुड बॉक्स आफिस पर अच्छी नहीं चली लेकिन वह और निक जोनस अपने रिस्त और तस्वीरों के चलते सोशल मीडिया पर लगातार सुर्खियों में रहते हैं निक और प्रियंका ने इस साल अपना पहला करवा चौत मनाया और तस्वीरे सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हुई लेकिन साथ ही वाइरल हो गया कि निक जोनस को एक ट्वीट भी इस ट्वीट को लेकर प्रियंका चोपरा और निक जोनस दोनों को ही काफी ज़्यादा ट्रोल किया गया यूजर्स ने इस पर मीम्स बनाए और उनका काफी ज़्यादा मजाख भी उराया दरसर निक जोनस ने अपनी पत्नी प्रियंका चोपरा की तारीफ में कुछ लाइने सोशल मीडिया पर लिख दी इसके बाद उन्हें सोशल मीडिया पर ट्रोल किया जाने लगा लोगों का कहना है कि निक जोनस का पोस्ट लिखने का अंदाज ऐसा है जैसे छोटी क्लास का कोई स्टुडेंट ऐसे लिखता है निक ने लिखा मेरी पत्नी भारतिय है वो एक हिंदू है वो हर मामले में अतुल्य है उन्होंने मुझे अपनी संस्कुती और धर्म के बारे में बहुत कुछ सिखाया है मैं उनसे बहुत त्यार करता हूँ और जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम साथ में खूब मज़ा करते हैं सभी को हैप्टी करवा चौत एक और दिल्चस्प बात ये है कि निक ने हर वाके की सुरुवात कुछ इस तरह से की है जिससे कभी भी फॉलो बनता नजर नहीं आता निक के ट्वीट करने के कुछी दिर बाद लोगों ने उन्हें ट्रोल करना सुरू कर दिया एक यूजर ने निक द्वारा बार बार कैपिटल लेटर्स यूज किये जाने को लेकर निक को पॉइंट आउट किया है एक अन्य यूजर ने निक को घेरते हुए लिखा सर प्लीज दो बार पल के चपकाईए यदि आप इसे किसी के दवाब में लिख रहे है एक अन्य यूजर ने लिखा वो किसी इसे तीसरे क्लास के बच्चे के निवन्द की तरह क्यों लिख रहा है एक अन्य यूजर ने निक जोनस के ट्वीट पर रिपलाई करते हुए लिखा तीचर ने ने कहा कि अपनी पत्नी पर एक निवन्द लिखो और निक जोनस बोले ठीक है ज़र एक मिनिट मेरा बियर का मग पकड़ो